तो इस चैप्टर की स्टार्टिंग वहीं से होती है, जहाँ से हमारा पिछला चैप्टर खत्म हुआ था। हमें दिखाया जाता है कि चैंग यू के काफ़ी ज़्यादा करीब आ जाता है और यू से कहता है कि प्लीज़ तुम इस चीज़ का दोष मेरे ऊपर मत दो और वैसे भी अभी तो मैंने इसे एंजॉय नहीं किया है तो मुझे इसे पूरी तरीके से तो एंजॉय भी कर लेने दो और वैसे भी तुमने इस चीज़ को कंसाइडर किया था कि तुम्हें मेरे साथ रहने में कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्ट है तो वैसे अभी तो मेरे पास टाइम नहीं है। बट बाद में बाद में मैं तुमसे मिलने के लिए ज़रूर आऊँगा और ये सारी बातें बस वो कुंगलाई को और ज़्यादा गुस्सा दिलाने के लिए कह रहा था। जबकि वो यू से धीरे से कहता है कि बाद में तुम मुझे दिखाई मत देना और वैसे भी मुझे लगता है कि तुमने इन चीज़ों से तो अपना सबक सीख ही लिया होगा और अगर नहीं सीखा तो मुझे लगता है कि भी थोड़ी देर में और भी बहुत कुछ सीख लोगी। तब यहाँ पर बहुत कुछ होने वाला है तो शायद मुझे अब यहाँ से निकलना चाहिए। जिसके बाद चैंग वहाँ से बाहर आ जाता है और वेब कहती है कि मुझे लगता है मैंने तुम्हें कुछ ज़्यादा ही गलत समझ लिया था। और वैसे भी अब मुझे लगने लगा है कि मैं परफेक्ट हूँ क्योंकि मैंने एक परफेक्ट होस्ट को चुना है, मुझे होस्ट डिसाइड करने में कोई भी गलती नहीं हुई। जिसके बाद हम देखते हैं कि रेडियो स्टेशन के अंदर क्विंगलाई की एंट्री होती है और वो कहता है कि तू बीच कहीं कि आखिरकार अभी थोड़ी देर पहले तो कह क्या रही थी और तेरी हिम्मत कैसे हुई ये सब कहने की और अगर तूने ये सब कहा तो कहा मुझे इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आखिरकार तुझे ये सारी चीज़ें पूरे स्कूल भर में फैलाने की क्या ज़रूरत थी? अब तो मेरे लिए तुझे माफ़ करना और ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। जिसके बाद हम देखते हैं बाहर का सीन जहाँ पर चैंग और वेब किसी दरवाजे के सामने खड़े होते हैं, तभी वेब चैंग से पूछती है कि क्या हुआ, क्या तुम डर रहे हो? इस पर चैंग कहता है कि क्या तुमने कहा कि मैं डर रहा हूँ? ऐसा थोड़ी ना हो सकता है और वैसे भी मैं तो उस जैसी गंदगी को बहुत पहले ही साफ़ करना चाहता था। लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो इतने से भी मानेगी, मुझे लगता है कि मुझे बहुत कुछ करना पड़ेगा उसको ठीक करने के लिए, क्योंकि मैंने काफ़ी सारा टाइम उसके साथ स्पेंड किया है और मुझे अभी भी पता है कि वो कितनी ज़्यादा बुरी है। और चैंग डायलॉग बोलने में इतना ज़्यादा खो चुका था कि वो गलती से आर्ट रूम के अंदर चला आता है, जहाँ पर रियू पहले से ही पेंटिंग बना रही थी। जिस पर चैंग उसे रियू को समझने लगता है और वो कहता है कि आखिरकार ये यहाँ पर क्या कर रही है, मैंने तो इसे नीचे देखा था। जिस पर वेव कहती है कि वैसे भी मुझे भी नहीं पता इस बारे में, लेकिन इसके बाल सफ़ेद हैं, आखिरकार क्या ये एक गोश्त है? तभी एक थप्पड़ की आवाज़ आती है जो कि काफ़ी तगड़ी थी और इसे सुनकर तो रियू भी घबरा चुकी थी और चैंग इसे सुनकर एक स्माइल करता है और कहता है कि ओहो, ये सब तो शुरू हो चुका है, काश मुझे भी इसे लाइव देखने का मौका मिलता है, लेकिन मैं आवाज़ से ही काम चला लूँगा। जिसके बाद हम रेडियो स्टेशन का सीन देखते हैं, जहाँ पर कुंगलाई ने यू को एक थप्पड़ मारा था। इस पर यू कहती है कुंगलाई से कि तुम रियल के स्टूपिड इडियट कहीं कि आखिरकार तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस तरीके से एक सेलिब्रिटी के फेस को इतनी बुरी तरीके से बिगाड़ने की। जिस पर कुंगलाई कहता है कि क्या कहा तूने, तेरी हिम्मत कैसे हुई इस तरीके से अपने आप को एक सेलिब्रिटी से कंपेयर करने की? वो तो तूने इतना सारा मेकअप किया है तो तू एक सेलिब्रिटी है, नहीं तो तू जैसी विश तो एक सेलिब्रिटी बनने की काबिल ही नहीं है। जिसके बाद हम देखते हैं कि उन दोनों में एक दूसरे को गालियाँ देते हुए झगड़ा होने लगता है, जहाँ पर कुंगलाई की दोनों उंगलियाँ किसी गलत जगह पर चली जाती है। इस पर यू का भी पैर बहुत ज़्यादा गलत जगह पर चला जाता है कुंगलाई के। जिसके बाद कुंगलाई को एक अलग ही दुनिया का पेन होने लगता है, मतलब उसका कुछ फूट चुका था। जिसके बाद कुंगलाई काफ़ी जोरों से चिल्लाने लगता है, जिसकी आवाज़ को सुनकर वेब समझ जाती है कि वहाँ पर क्या हुआ है और वो काफ़ी ज़्यादा अजीब तरीके से हंसते हुए कहने लगती है कि ओह, मुझे तो लगता है कि अब उसके पूरे तरीके से टूट चुके होंगे और अब तो मैं शर्त लगा सकती हूँ कि वो पक्का इसके बाद एक गे बन जाएगा।
जिसके बाद चैंग वहाँ से जाने लगता है दरवाज़ा खोलकर और कहता है रियू से कि आप बिल्कुल भी इस बारे में चिंता मत कीजिए, मुझे पता है कि मैं यहाँ पर आपको पेंटिंग करने में डिस्टर्ब कर रहा हूँ। तो बेहतर रहेगा कि मैं इस वक्त यहाँ से चला जाऊँ, जिस पर रियू चैंग को रोकती है और चैंग से कहती है कि चैंग हाँ तुम्हारा नाम यही है ना, क्या तुम वही हो जिसने मेरी सिस्टर को यहाँ पर म्यूज़िक कंपटीशन को जीतकर गॉडनेस ऑफ़ देवी के टाइटल को दोबारा से पाने के लिए वापस से उसके पीछे भागने के लिए मजबूर किया है? लेकिन मुझे सच बताओ कि क्या तुमने ये सब सिर्फ़ यू से बदला लेने के लिए ही किया था? लेकिन मुझे इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं बस इतना ही कहना चाहती हूँ कि प्लीज़ तुम इस चीज़ के लिए मेरी सिस्टर का बिल्कुल भी यूज़ मत करना, क्योंकि वो तुम्हें बहुत ज़्यादा एडमायर करती है। जिस पर चैंग रिप्लाई करता है कि आखिरकार मैं यहाँ पर किसी का एडवांटेज क्यों लूँगा, मैं तो यहाँ पर सबकी मदद करता रहता हूँ। जिस पर यू कहती है कि अच्छा सच में क्या तुम्हारी मदद के बिना कोई कुछ नहीं कर सकता है? जिस पर चैंग रियू के पास आ जाता है और वह उसके ब्रश को लेते हुए कहता है कि तुम सच में एक एक्सपर्ट पेंटर हो, लेकिन इसके अलावा अगर मैं ये कहूँ कि तुमने यहाँ पर व्हाइट कलर का सही से इस्तेमाल नहीं किया है तो फिर तुम क्या कहना चाहोगे इसके बारे में? और वैसे भी कोई भी परफेक्ट नहीं होता और हर किसी को परफेक्ट करना भी सबकी ज़िम्मेदारी नहीं होती। तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आखिरकार कौन किसे एडमायर करता है, फ़र्क इससे पड़ता है कि मैं कितने लोगों की मदद कर सकता हूँ यहाँ पर। लेकिन इसके पीछे भी मेरा एक रीज़न होता है कि जब मुझे मदद की ज़रूरत पड़ेगी तब वह लोग भी मेरी मदद के लिए आगे आएँगे। तो अगर इस हिसाब से देखा जाए तो मैं किसी की फ्री में मदद नहीं करता और वैसे भी सच में तुम्हारी इमेजिनेशन काफ़ी अच्छी थी, ये पेंटिंग काफ़ी ज़्यादा ही लाजवाब लग रही है यहाँ पर। मुझे लगता है कि तुम और ज़्यादा स्ट्रगल करोगी तो तुम ज़रूर एक बहुत बड़ी पेंटर बन जाओगी। और हम देखते हैं रियू को जो कि वहाँ पर उस पेंटिंग को देखकर उस पेंटिंग के अंदर पूरी तरीके से खो चुकी थी और वह अपने मन के अंदर कहती है कि सच में ये तो पहले से ज़्यादा ही लाजवाब लग रहा है, मैंने तो बस उसे खूबसूरत बनाया था लेकिन इसने तो इसे लाजवाब बना दिया। वह अभी सिर्फ़ एक ही कलर का इस्तेमाल करते हुए मतलब मेरे अंदर भी एक कमी थी। हालाँकि मैं इस चीज़ को अभी भी मानना नहीं चाहती, लेकिन मेरे हार्ट के ऊपर इसके व्हाइट कलर ने काफ़ी बड़ा इफ़ेक्ट डाला है। और अब तो मुझे ऐसा लगने लगा है कि मैंने उससे मदद लेकर काफ़ी बड़ी गलती कर दी। अब तो मुझे लगता है कि जिस तरीके से उसने मेरी सिस्टर को यूज़ किया था, अब वो इस व्हाइट कलर की मदद से मुझे यूज़ करेगा। और ऐसा कहते हुए रियू एकदम खतरनाक सा ही इमेजिन कर रही होती है कि सिर्फ़ एक व्हाइट कलर से आखिरकार उसे लूट कैसे लिया गया। लेकिन तभी वो अपने बगल में नोटिस करती है कि वो पेंटिंग में इतना ज़्यादा ही खो चुकी थी कि चैंग वहाँ से कब का ही जा चुका है। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है शाम का सीन, जहाँ पर रियू को चैंग के दिए हुए गाने को गाने के लिए सड़क के किनारे आ चुकी थी और वो वहीं पर अपने कॉन्सर्ट को करने वाली थी, जहाँ पर वो सिर्फ़ अपनी तरफ़ से गाना गाएगी और ये ये सब करते हुए काफ़ी ज़्यादा ही शर्मा रही होती है। और वो चैंग से कहती है कि क्या मुझे यहाँ पर ये सब करना ज़रूरी है, क्या मैं इसे किसी स्टेज के ऊपर नहीं कर सकती? जिस पर चैंग कहता है कि तुम स्टेज पर तो इसे कर ही लोगे, लेकिन वहाँ पर तुम इस चीज़ को कभी नहीं फील कर पाओगी जो तुम यहाँ पर फील कर सकती हो। और वैसे भी तुम्हारी स्किल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं और मेरे दिए हुए नए गाने की वजह से समझ लो बस कि तुम आज रोड पर एकदम आग ही लगा दोगी, क्योंकि सुबह जैसे ही तुम अपने फ़ोन को ओपन कर कर देखोगे ना, तुम्हें दिखाई पड़ेगा कि तुम पूरे सोशल मीडिया के ऊपर छाई हुई हो। जिसके बाद वेब कहती है कि सच में तुमने इतनी ज़्यादा मेहनत की थी उस गाने के ऊपर और तब तुम उसे उस लड़की को गाने के लिए दे रहे हो। जिस पर चैंग गुस्से में कहता है कि और फिर मैं क्या करूँ, क्या तुम्हें लगता है कि मैं यहाँ पर खुद इसे गाने वाला हूँ? मैं बस एक मास्क मैन के तौर पर उसकी मदद करना चाहता हूँ जिससे मैं अपने आप को लोगों से हाइड कर सकूँ और उसके साथ होने के बावजूद भी बस लोगों का ध्यान उसके ऊपर हो, क्योंकि वही वो गाना गाएगी। और मुझे उसकी बेहतरीन स्किल्स के बारे में पता है तो वह इसे बेहतर ही करेगी और वैसे भी मैं तो इसे इसलिए करना चाहता हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता कि वोटिंग के ऊपर यू से पीछे रहे, मैं चाहता हूँ कि ये यू को भी पीछे कर दे।
जिसके बाद हम देखते हैं कि रियुगो वहीं सड़क के ऊपर ही अपना इंट्रो देने लगती है गाना सुनाने से पहले और वो सभी से कहती है कि सभी लोग यहाँ पर मेरी तरफ़ देखिए, अभी मैं आपके सामने बस एक ऑर्डिनरी सॉन्ग प्ले करना चाहती हूँ और मेरा नाम रियुगो है। तो मुझे उम्मीद है कि आप मेरी परफॉर्मेंस से इतना ज़्यादा भी निराश नहीं होंगे और आप इसे पूरी तरीके से इंजॉय करेंगे। जिसके बाद वो अपने गाने को गाना स्टार्ट करती है जो कि सच में बहुत ज़्यादा ही कमाल का था। और जैसा कि चैंग ने रियुगो को बताया था कि उसे बस गाना गाना ही नहीं है, बल्कि गाने को अपनी पूरी बॉडी के अंदर फील करना है। उसे बस म्यूज़िक को गाकर सुनाना ही नहीं है सभी को, बल्कि आसपास के एरिया में उस म्यूज़िक जैसा इन्वायरमेंट भी क्रिएट कर लेना है, जिससे लोगों की तरफ़ से उसे कोई भी डिस्टर्बेंस ना हो आगे चलकर। और हम देखते हैं कि रियुगो के गाने के तो वहाँ पर सभी लोग फ़ैन बन चुके होते हैं और वो आपस में कह रहे होते हैं कि क्या ये कोई स्टार है जो कि यहाँ पर परफॉर्मेंस कर रही है। और यहाँ पर चैंग भी इन सारी चीज़ों को देखते हुए अपने मन के अंदर कह रहा होता है कि जैसा कि मैंने उम्मीद की थी, इसके अंदर सच में बहुत ज़्यादा ही अच्छा टैलेंट है। तभी सिस्टम की तरफ़ से चैंग को एक नोटिफिकेशन आती है जहाँ पर उसे बधाइयाँ मिल रही होती हैं कि उसे प्रमोट कर दिया गया है तीसरे लेवल पर। और यहाँ चैंग भी इन सारी चीज़ों को देखकर हैरान था और वो कहता है कि आखिरकार ये सारी चीज़ें ऐसे कैसे हो सकती हैं, मैंने तो अभी यहाँ पर कुछ किया भी नहीं है और वैसे भी मुझे ये सारी नोटिफिकेशन कैसे मिल गई। लेकिन फिर भी ये बेहतर है, आखिरकार मेरे पॉइंट उस शॉप को खरीदने के वक्त काफ़ी ज़्यादा ही खर्च हो गए थे, तो शायद मुझे लेवल अप करने के बाद थोड़े और पॉइंट मिल जाए जिससे मैं थोड़ा और टाइम तक जिंदा रह पाऊंगा। और यहाँ पर वे भी इन सारी चीज़ों को देखते हुए कहती कि सच में वो म्यूजिक काफ़ी ज़्यादा कमाल का था, उस म्यूजिक को अगर अच्छे से गाया जाए तो लेवल्स भी अप होते हैं, इस बारे में तो मुझे भी ठीक से कुछ पता नहीं था। हम देखते हैं कि वे भी इस वजह से काफ़ी ज़्यादा खुश हो चुकी थी और वो चैंग से कहने लगती है कि सच में तो काफ़ी ज़्यादा कमाल का है, तुम जल्दी से तुम उसके लिए और भी कई सारे गानों को प्रिपेयर करो जिसे वो गाकर हमारा लेवल अप कर सके। आखिरकार मुझे समझ में आ गया है कि तुम्हारा लेवल अप किस वजह से हुआ है, तो जल्दी करो। जिस पर चैंग वेब को देखकर कहने लगता है कि तुम्हारी इन बातों को सुनकर तो कभी कभी मुझे ऐसा लगने लगता है कि ये दुनिया की बचाने वाली ज़िम्मेदारी क्या असलियत में आखिरकार बस एक मजाक ही है। और हम देखते हैं यहाँ पर युगो को जो कि वहाँ पर अपने गाने को एकदम खत्म ही करने वाली होती है और वह अपने गाने के सिर्फ लास्ट सीन को ही बोल रही होती है। लेकिन यहाँ पर मज़ेदार बात ये नहीं है कि वो अपना गाना खत्म करने वाली है, मज़ेदार बात तो ये है मतलब लोगों ने तो इसका एकदम लाइव ब्रॉडकास्ट ही ऑन कर दिया होता है यहाँ पर इंटरनेट में, जहाँ पर रियुगो काफ़ी ज़्यादा ही वायरल हो चुकी होती है। बट ये भी उतनी ज़्यादा बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ नहीं है। बाकी सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ तो ये है कि उन सारे व्यूअर्स में से एक व्यूअर you भी होती है जो कि दरअसल उस वक्त लाइव देख रही थी उसे, जहाँ पर वो इस चीज़ को देखकर काफ़ी गुस्से में थी और वो गुस्से में कहती है कि सच में मैंने इसके लिए इतना सब कुछ किया था और आखिरकार ये इसके पास इतनी आसानी से कैसे आ गया। इसी के साथ वो अपने फ़ोन को फेंकते हुए कहती है कि वह कुतिया कहीं कि उसे इस चीज़ का हिसाब चुकाना पड़ेगा। जिसके बाद वह सीन वहीं पर कट हो जाता है और हमें दिखाया जाता है अगले दिन का सीन जहाँ पर हमें चैंग और ली को दिखाया जाता है। वैसे दरअसल नीचे इमेज के अंदर वेब भी है तो हम उसे नहीं भूल सकते, क्योंकि सबसे ज़्यादा जलन ली से सिर्फ वेब को ही होती है। तो बैक टू the Chang और ली, जहाँ पर चैंग कह रहा होता है ली से कि पहला वाला ही बस कठिन है, बाकी सारे तो बहुत आसान है। और यहाँ पर चैंग ली को किसी इक्वेशन के बारे में समझा रहा था, जहाँ पर ली रिप्लाई करती है चैंग से कि हाँ ठीक है, मैं इसे समझ गई, दरअसल मैं इसे खुद से ही सॉल्व करने की कोशिश करूंगी। लेकिन दूसरी तरफ वेब जो कि ली को शक की निगाहों से देख रही थी और वह कहती है कि आखिरकार ये बार बार सारी की सारी चीज़ें पूछने के लिए बस चैंग के पास ही क्यों चली आती है, क्या स्कूल के सारे टीचर खत्म हो गए हैं। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है थोड़ी देर बाद का सीन जहां पर ली चैंग के गुरु ज्ञान को पाकर चैंग को गुरु दक्षिणा देने लगती है और वह चैंग से कहती है कि आपका मेरी मदद करने के लिए thanks, जो आपने मुझे मैथ की इक्वेशन को सॉल्व करने में मेरी मदद की और मैं इसके लिए आपको thanks कहना चाहती हूँ, जो कि दरअसल ये कुकीज़ ही मेरी तरफ का thanks हैं।
जिसके बाद हम देखते हैं चैंग को जो कि यहाँ पर वेब की इन सारी हरकतों को देख रहा था और वो वेब को कहता है, नहीं बल्कि वो वेब का मज़ाक उड़ाते हुए कहने लगता है कि मैंने इस चीज़ को कई बार नोटिस किया है। स्पेशली ली के बारे में जब भी ली यहाँ पर मेरे पास आती है तो मुझसे काफ़ी ज़्यादा ही जेलस फील करने लगती हो। बाकी इसके मुकाबले और किसी लड़की के आगे तुम इतना ज़्यादा नहीं भड़कती हो। तो आखिरकार मैं इसका क्या मतलब समझ सकता हूँ? क्या तुम्हें उससे जलन हो रही है कि आखिरकार उसकी चेस्ट इतनी ज़्यादा बड़ी है? लेकिन यह तो होना नेचुरल है क्योंकि कहाँ तुम्हारे वो छोटे से अरमान और कहाँ उसके बड़े वाले। जिस पर तो एक सिस्टम होने के बावजूद भी वेब को भी शर्म आ जाती है और वो चैंग से कहती है कि तुम सच में बहुत बड़े परवर्ट हो और इसके अलावा मैं बस एक सिस्टम हूँ तो आखिरकार मैं इन सारी चीज़ों के लिए उससे जलस महसूस क्यों करूँगी? और वैसे भी मेरा अगला अपडेटेड वर्जन जिसके अंदर मेरी भी चेस्ट काफ़ी ज़्यादा ही बड़ी होगी, उससे तो ज़्यादा ही बड़ी होगी। इस पर चैंग कहता है कि देखो पकड़ लिया मैंने, तुम सच में उसी चीज़ से ही जलस महसूस कर रही थी। जिसके बाद इस चैप्टर का एंड यहीं पर ही होता है।